नमस्कार मैं हूँ दिपिका पांडे और आप देख रहे हैं खबर टुडे निउस केंद्रिये ट्रेड संगों ने 28 और 29 मार्च को भारत बंद का अभण किया है आपको बता दे कि यह बंद मोधी सरकार की नीतियों के खिलाफ बुलाया जा रहा है बैंकिंग रोडवेज बीमा और वित्तियक शेत्र के कर्मचारी भी इस बंद में भाग लेंगे इस बंद के चलते 28 और 29 मार्च को बैंकिंग सेवाएं प्रभावित रह सकती हैं वहीं देश के सबसे बड़े बैंक भारती स्टेट बैंक ने कहा है कि हरताल के चलते बैंकिंग सर्विस पर भी असर पड़ सकता है हालांकि बैंक ने यह भी कहा है कि हरताल के दौरान कामकाज निप्टाने के लिए आवश्यक विवस्था की गई है लेकिन संभावना जताई जा रही है कि बैंक के कामकाज पर सीमित असर पड़ सकता है इस भारत बंद में टेलिकॉम, कोईला, इस्पा, तेल, पोस्टल, इंकम टैक, तामबा, बैंक, बीमा आधी जैसे छेत्रों में यूनियनों को भी हरताल में शामिल होने की अपील की गई है रेलवे और रक्षक शेत्र की यूनियन देश भर में सैकणू जगह हरताल के समर्थन में भारत बंद करी ही अभी के लिए बस इतना ही, ऐसी ही अन्य खबरों के लिए बने रहें, खबर टुडे न्यूज के साथ